Hello friend, JYOTI KITCHEN में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फेस्टिवल सीजन शुरू हो चुका है तो आज रक्षाबंधन स्पेशल रेसिपी बादाम केसर कतरी की बनाते सिर्फ दो चीज़ों से रेडी करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। चलिए शुरू करते बनाना। एक कप बादाम लिए अच्छे क्वालिटी के, इसे उबलते हुए पानी में डाल देंगे। पाँच मिनट के लिए इसे ढककर रख देंगे, जिससे छिलके आसानी के साथ निकल जाते हैं। केसर लेंगे, इसमें दूध डालेंगे, जिससे कलर आ जाएगा अच्छी तरह। अब ये देखिए अच्छी तरह भीग चुके हैं। अब इसमें पानी में निकाल लेंगे और इसे सभी को अच्छी तरह छील लेंगे। देखिए ज़रा सा प्रेस करने से छिलके आसानी के साथ निकल जाते हैं। सभी को अच्छी तरह छील लेंगे और पानी में डालकर एक घंटे के लिए रख देंगे, जिससे ये फूल जाएंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बताएं कमेंट बॉक्स में कैसे बनी बादाम केसर कतरी। ये देखिए अच्छी तरह फूल चुके हैं। अब मिक्सी के पॉट में डालेंगे, केसर वाला दूध डालेंगे और थोड़ा थोड़ा नॉर्मल वाला दूध डालेंगे और अच्छी तरह बारीक पीस लेंगे। ये देखिए अच्छी तरह पीस चुके हैं। पेन में दो चम्मच घी डालेंगे और चारों ओर लगा देंगे, जिससे ये चिपके नहीं मिश्रण। आप भारी तले का पेन ले, जिससे ये नीचे तले पर चिपकेगा नहीं मिश्रण। मीडियम आंच पे बिल्कुल भुने दो मिनट के लिए इसे, इससे कच्चापन निकल जाएगा। बहुत ही बढ़िया बनती है काजू के बादाम केसर कतरी। आधा कप नॉर्मल वाली चीनी डालेंगे। आप चाहे तो पिसी वाली चीनी भी डाल सकते हैं। लगातार चलाते रहे, इस बात का ध्यान रखें। देखिए अब केसर का कलर भी आ गया, बहुत बढ़िया। अब इसे चेक कर लेंगे थोड़ा। प्लीज़ मेरी रेसिपी अगर पसंद आए तो like,share ज़रूर करें। अगर नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाली रेसिपी देख सकें। ये देखिए अभी थोड़ा और भुनने की ज़रूरत है इसे। कितना बढ़िया कलर आया है। ये पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं आराम से इसे, ये ख़राब नहीं होती। अब दोबारा चेक करेंगे। अब देखिए अच्छी तरह गोली बंद हो रही है, इसे अब ठंडा होने देंगे। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब इसे ठंडा हो चुका है। मैंने बटर पेपर पे घी लगा दिया था। अब इसको बटर पेपर पर रखकर और बेलन को घी लगाकर पतला पतला बेलेंगे। पतली पतली कतली बहुत बढ़िया लगती है। इसे चांदी का बरक लगा देंगे। अगर आपके पास हो तो लगाए, नहीं तो न लगाए। इससे ज़रा अच्छा लुक आ जाता है देखने में। ये देखिए बनकर तैयार हो गई है। इनकी कितनी बढ़िया बनी है। आप ज़रूर बनाएं। मिलते नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.